हेलो गाइज स्वागत्या आपका अपनी यूटीब चैनल स्टेडी विद अमन कुल में आज हमना है डारेक्टर अफ इडिकेशन रियन सीटी अफ दली की वक्षीट नमबर फाइफ जो की ग्लास सेवन की बच्चों के लिए सब्जित आपका साइन्स है डेट है 3 अगस्ट 2021 आप अपना ने में अपनी लाव सी जगाने में लिखें तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जो हमारा साइन्स सब्जेक्ट के टॉपिक है हाँ न्यूट्रेंट्स आर लिप्लेंस इन दे स्वाइल में तो रादिका दूरिंग और विजिट तो नेरेस्ट टॉप फि हम अजिगे वह हुग मैं दालें वह लौन हो और लाउनस ओर पॉर्ट में तो सुसती ही कि ऐसा चाहिके तो प्रदलाइजर मैंने में रखोता क्या है इसको परलाइजर ऑर चैमिकल सब्सेंस फिच प्रोएट्टेंस तो ब्लांट इनी नाडरोजन फॉस्फोर्स के प्रोट जो मैनेर होते हैं वो और गैनिक सबसेंस होते हैं जो निटेंस प्रवाइड करते हैं प्लांट को प्लांट उसिंटơम करते हैं अपनी अच्छी ब्रोध के लिए अच्छी हल्थ के सब्सक्राइड के अच्छी हथी रिए, जो इे आइन। hope थे नियुटिरेंट आप डाइड करना चाहिए जिससे वर इन्टॉल के इन्टॉल बढा सके ऑमांग ओर ये नियुटिरेंट को छोड़के ब्लांट को नैटॉजन जबसे रादर अमांट पे चाहिए होती है थो नाइटिरेंट इन प्लांटी सब्सक्राइब प्लांट के नौट टेकिट डारेटली नहीं ले पाते हैं इनी नाइट्रोजन इन सॉलीबल फॉर्म में चाहिए एक बैक्टिरिया है राइजोबियम विच लीफ इन रूट ऑफ ग्राम नहीं वह ग्राम पी स्मूंग बीन्स इनकी रूट्स में रहता है अध नाइट्रोजन को लेता है और इसे कंवर्ड कर देता सॉलीबल फॉर्म में जिसले वह प्लांट को मिल जाती है अंबॉस्ट ऑफ पलसे डाल्स ऑप्टेइन फं लेग्यूंग प्लांट से बनते है राइजोबियम चैनाट मेंक इस ओन फॉर्ट इस प्लांट प्लांट प्ल स्पारफिट रिलेशनशिप क्या होता है तो यह रिलेशनशिप बेट पर लाय तो यह से चैल्टर प्रोवाइड कर रहा है यह दोनों को बैनिफिट रहता है अब इससे रिएटिट कुछ कोशन है राइट वन डिफरेंस बिफवीन वाइसर एंगे तो आप यहां से इसका अंज़र कर लेंगे फर्टलाइजर आर चेमिकल सब्सेंस विच प्रवाइड नेुटरेंट्स प्लाट्स मेनला इंधरेंट्स फॉस्फरिन और और उक्षिजन and many others are organic substance which are obtained from decaying parts of plant animal excretion and provide nutrients to plants तो यह आप question number first कहां साभी लेंगे यह chemical substance होते हैं और और गनिक्स होते हैं तो यह difference होड़ा है और बीच में question number two है write three main nutrients for plants are nitrogen, potassium and phosphorus तो आप यहां से इनकी spelling भी लिख लेंगे nitrogen, phosphorus and potassium यह तीन आप लिख लेंगे mainly nutrients है फूर्थ, third question है what is symbiotic relationship तो आप यहां से इसका अंसर कर लेंगे symbiotic relationship the relationship between two organism in which both get mutual difference mutual benefits तो आप यहां से इसका अंसर कर लेंगे यह आपका answer number third हो जाएगा why do plants need fertilizer and nutrients and manures तो plants को fertilizer and manure क्यों चाहिए यहां से इसका अंसर कर लेंगे fertilizer and manure contain plant nutrients such as nitrogen, potassium, phosphorus these nutrients need to be added from time to time to time to increase the soil इसले क्योंकि वह लाज अमांट में nitrogen, potassium, phosphorus contain करते हैं तो इसलिए plants को चाहिए तो आप इसका answer number four में इसका answer कर लेंगे तो यह थी आपकी आपकी आज की work sheet आपकी work sheet आपको अच्छे से समझ आ गई होगी अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद आने वाले bell icon को प्रेस करें जिससे आपको हर वीडियो के notification मिलते रहे हम आपके लिए तनी मैनत करते हैं तो आप एक